जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही भाई के चैनल CRICDJ में। दोस्तों आज हम बहुत दिनों बाद यानी आफ्टर दो मंथ बाद हम आए हैं कोई नया वीडियो लेके, क्योंकि बीच में इतने एक तो टाइम बिजी था दोस्तों, कुछ बिजी शेड्यूल की वजह से एक तो मैं फ्री नहीं था। आपको भी पता है कि फरवरी में मैंने बहुत कम मैचेस कवर किए और जनवरी में भी मैं बिजी था। तो आज मैं जो वीडियो लाया हूँ ना, वो आपको आईपीएल का जो है चेन्नई और गुजरात टाइटन के बीच जो मैच खेला जाएगा ना, इस मैच के बारे में हम बात करने कुछ बेसिक टिप्स बताऊंगा मैं, जिससे आप ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की आप एक अच्छी सी टीम बना सकते हो, आप ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन भी आप बना सकते हो। तो दोस्तों मैच पर जाने से पहले अगर पहली बार यूट्यूब चैनल पर आए हो तो आपका अपने भाई के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो। अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, तो वहाँ से आसानी से आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप डिस्क्रिप्शन लिंक से हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करते हो दोस्तों, तो आप सही और जो आप ओरिजिनल चैनल है टेलीग्राम का, वो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर पाओगे। लेकिन अगर आप नाम सर्च करके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करते हो तो हमारे नाम के मार्केट में बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो मेंबर्स से पैसे भी लूटते हैं, तो आप उनमें ना जाओ, इसलिए आप डिस्क्रिप्शन लिंक से आप जो टेलीग्राम चैनल है ना दोस्तों, वही आप ज्वाइन करो। दोस्तों सेवन पॉइंट सिक्स के सॉरी सिक्स पॉइंट सेवन के सब्सक्राइबर वाला आपको चैनल दिखाई देगा CRICDJ, तो आप सही चैनल का नाम देखकर ही आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना। अगर आप सही चैनल ज्वाइन करना चाहते हो तो आप डिस्क्रिप्शन लिंक से करो, आप एक्यूरेट चैनल में आप ज्वाइन हो जाओगे। आप देख सकते हो यहाँ पर हम डायरेक्ट टीम कवर करते हैं रिग्गी के थ्रू, ओपन और प्राइम टीम। तो दोस्तों वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिलता, हालांकि हमारे लास्ट के जो दो तीन आईपीएल मैच है वो अच्छे गए, इसलिए मैंने सोचा कि चलो एक वीडियो हम आईपीएल का बना देते हैं, क्योंकि अभी डोमेस्टिक मैच उतने नहीं हैं जितने होने चाहिए। जैसे डोमेस्टिक आएगा तो हम डोमेस्टिक मैचों में बिजी हो जाएंगे, तो फिर हम आईपीएल कवर नहीं कर पाएंगे। तो अब इसलिए सोचा मैंने कि चलो आज आईपीएल का ये मैच कवर कर लेते हैं। सबसे पहले हम दोनों टीमों ने जो अपना एक एक मैच खेला है उस मैच के बारे में हम बात करने। सबसे पहले बात करते हैं चेन्नई सुपर किंग्स की। तो चेन्नई की टीम ने दोस्तों आरसीबी के खिलाफ एक मैच खेला था जिसमें छः विकेट से आसानी से जीत दर्ज कर ली थी। चेन्नई की ओर से जिन प्लेयर ने परफॉर्म किया था उनमें ऋतुराज गायकवाड़ जिसने ओपन करते हुए पंद्रह रन बनाए, रचिन रविंद्रा ने सैंतीस रन बनाए ओपन करते हुए, अंजी के राय ने नंबर तीन पर आए सत्ताईस रन की पारी खेली, मिचेल ने बाईस रन बनाए। दोस्तों शिवम दुबे जो सब्सिट्यूट में था और शिवम दुबे ने ही अपनी टीम को विनर बनाया। फिर बात करते हैं रविंद्र जडेजा ने भी पच्चीस रन बनाए डाउन बैटिंग करते हुए। बॉलिंग में बात करें अगर हम इनकी ओर से तो दीपक चहर ने चार ओवर बॉलिंग की एक विकेट ले, तुषार देशपांडे ने चार ओवर बॉलिंग की विकेट नहीं मिला और इकोनॉमी रेट भी खासा महंगी रही। तीक्षणा की बात करें तो चार मैच में कोई सॉरी चार ओवर में कोई विकेट नहीं। मुस्तफिजुर रहमान उस दिन इसका परसेंटेज मैच ग्यारह था और इसी बंदे ने चार विकेट अकेले उखाड़ लिए। फिर बात करें रविंद्र जडेजा, ये भी विकेट लेस गया, यानी दीपक चहर और रविंद्र जडेजा को विकेट मिला इस मैच में।
गुजरात की टीम की बात करें तो गुजरात की टीम भी मुंबई इंडियंस को छः रन से हरा के आ रही है। इनकी ओर से जो परफॉर्मेंस प्लेयर रहे थे उनकी हम बात कर लेते हैं। तो गुजरात की ओर से सहा ने ओपन किया, उन्नीस रन बनाए, शुभम गिल ने इकतीस रन बनाए ओपन करते हुए, साई सुदर्शन पैंतालीस रन बनाए, साई सुदर्शन रिसेंटली और अभी जो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी हुए थे उसमें बहुत अच्छी बैटिंग करके आ रहा है और प्लेयर बहुत डिसेंट है, जरूर ट्राई करें इसको। ओमर जई की बात करें सत्रह रन बनाए, डेविड मिलर ने बारह किया, शंकर ने छः किए और तेवटिया ने बाईस रन बनाए। अब हम बात करते हुए गुजरात की बॉलिंग की, यानी किस बॉलर ने कैसा परफॉर्म किया। बॉलिंग में बात करते हैं तो ओमर जी ने दो विकेट लिए तीन ओवर बॉलिंग करते हुए, उमेश यादव को दो विकेट मिले, रशीद खान ने चार ओवर बॉलिंग की कोई विकेट नहीं मिला, साई किशोर को एक विकेट मिला, स्पेंसर जॉनसन को दो विकेट मिले दो ओवर में और मोहित शर्मा जो कि सब्सिट्यूट प्लेयर था चार ओवर बॉलिंग करते हुए दो विकेट लिए। ये तो इनकी लास्ट मैच की बात। अब बात करते हैं हम आज के मैच के प्रडिक्शन के बारे में और प्रीव्यू के बारे में हम आज देखते देखिए। तो दोस्तों अब वीडियो को ध्यान से देखिएगा और ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा, तो आप थोड़ा शॉर्ट में समझने की कोशिश करें। बात करें हेड टू हेड दोनों टीमों के बीच में पाँच मैच हुए थे, तीन जीती और दो चेन्नई सुपर किंग ने विन की मैच। ये इन दोनों के आपस के मैच हैं, पाँच बार खेले हैं दोनों और इनका ये रिजल्ट है। पिच रिपोर्ट की बात करें हम, ये जो मैच खेला जाएगा वो चेन्नई में खेला जाएगा, चेन्नई के चेपॉक ग्राउंड में खेला जाएगा। और यहाँ जो लास्ट दस मैच हुए ना उनमें आप एवरेज स्कोर देख लो वन सेवेंटी सिक्स और सेकंड एवरेज इनिंग स्कोर है वन फिफ्टी, यानी एक सौ पचास प्लस ही मिलेगा आपको। और जो टीम पहले बैटिंग करती है उसको ज़्यादा एडवांटेज मिला है बजाय दूसरे नंबर पर सेकंड बैटिंग करने वाली टीम के। तो ये आप ध्यान रखना, पहले बैटिंग करते हुए टीम दस मैच में से छः बार जीती है और चेस करते हुए चार बार विन किया। अगर हम बात करें इनकी ओर से लास्ट ईयर की जो सक्सेसफुल बॉलर थे चेन्नई में वो थे जडेजा, आठ विकेट लिए, देशपांडे ने सात लिया, दीपक चहर ने पाँच विकेट लिए। ये आप ध्यान जरूर रखिएगा। और बैट्समैन में बात करें तो ऋतुराज ने दो सौ सतसठ रन बनाए और शिवम दुबे ने एक सौ तिरसठ रन बनाए और दोनों ही प्लेयर अभी अच्छी फॉर्म में हैं, तो जरूर ट्राई करना अपनी टीम में। इस आईपीएल की बात करें, जो पहला मैच चेन्नई ने आरसीबी के खिलाफ किया ना, उसमें टोटल दस विकेट गिरी थी, जिसमें से आरसीबी के जो विकेट लिए थे ना उसमें से चेन्नई की बॉलर ने पाँच ही बॉलर विकेट लिए और पाँच ही फास्ट बॉलर ने विकेट लिए। और चेन्नई के चार विकेट गिरे, उसमें से तीन फास्ट को यानी एक स्पिनर को। आप देख सकते हो जो पहला मैच चेन्नई के ग्राउंड पे हुआ था उसमें टोटल आठ विकेट फास्ट को मिले और एक स्पिनर को मिला। तो आप फास्ट को अपनी टीम में ज़्यादा इंपॉर्टेंस ही दे सकते हो। पिच की बात करें तो पता लग जाएगा आपको कि बैटिंग के लिए अच्छी पिच है और स्पिनर को सिर्फ एक ही विकेट मिला था जो कि आरसीबी के खिलाफ पहला मैच हुआ था। तो इस बात को ज़रा ध्यान में रखकर चलेगा। फिर भी चेन्नई और गुजरात के पास, गुजरात के पास जैसे राशिद है और चेन्नई के पास जडेजा है, दोनों क्वालिटी प्लेयर हैं और दोनों को कभी भी विकेट मिल सकता है। और जब दोनों विकेट लेंगे वो गुच्छे में लेंगे, देखना आप। तो इन दोनों को आप इग्नोर नहीं कर सकते हो अपनी टीम से, और ज़रूरत पड़ने पर राशिद और जडेजा अपनी टीम के लिए बैटिंग भी कर सकते हैं।
अब हम बात करते हैं लास्ट चार हेड टू हेड मैच के बारे में। गुजरात के पहले बैट्समैन की बात करें रिद्धिमान साहा की हेड टू हेड टीम के प्रति जो पारी रही ना चार, वो देखो चौपन रन, बारह रन, पच्चीस रन, सड़सठ रन। शाह को आप जरूर ट्राई कर सकते हो अपनी टीम के लिए, अच्छी चॉइस रहेगी विकेट कीपर में। गिल की बात करें तो उनचालीस, बयालीस, अड़सठ, अठारह, सॉरी तिरसठ और अठारह रन, ये लास्ट चार इनिंग है चेन्नई के खिलाफ। सुदर्शन ने दो पारी में देख लो नाइन्टी सिक्स टू और बाईस रन है। राशिद खान ने तीस और दस बनाई। मिलर की कुछ खास है नहीं, विजय शंकर ने कुछ खास प्रदर्शन किया नहीं। बॉलिंग की बात करें इनकी ओर से जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट। रशीद खान के आप देख सकते हो चार विकेट लिए लास्ट चार मैच में। नूर अहमद ने तीन विकेट लिए, मोहित शर्मा ने पाँच विकेट लिए। ये आपके लिए शानदार पंट प्लेयर साबित हो सकता है अपनी टीम के लिए। और साई किशोर को एक विकेट मिला। बात करते हैं हम चेन्नई के बैट्समैन के बारे में। ऋतुराज गायकवाड़ की अगर लास्ट बात कर, लास्ट फोर मैच की बात करें ना तो छब्बीस, साठ, बानवे और फिफ्टी थ्री। तो आप गायकवाड़ का देख सकते हो कि अच्छी खासी है, जिसमें से गायकवाड़ ने लास्ट तीन फिफ्टी मारी है जीटी के खिलाफ लास्ट ईयर में, सॉरी आपस में जब लास्ट चार मैच हुए उसमें कौन में इसमें अभी खेल नहीं रहा। फिर बात करते हैं मोइन अली ने तेईस इक्कीस रन बनाए, शिवम दुबे ने बत्तीस एक और उन्नीस रन बनाए। अजिंक्य रहाणे की बात करें तो सत्ताईस और सत्रह रन बनाए जीटी के खिलाफ। रविंद्र जडेजा ने पंद्रह बाईस और एक रन बनाए। बॉलिंग की बात करें अगर हम चेन्नई सुपर किंग्स की तो दीपक चहर ने एक दो कोई विकेट नहीं, तुषार देशपांडे ने दो विकेट लिए तीन मैच में लास्ट, महेश तीक्षणा ने दो विकेट लिए लास्ट दो मैच में। रविंद्र जडेजा देखो हर मैच में विकेट लिया, तीन मैच में चार विकेट लिए। और महेश पथिराना ने दो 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 तीनों मैच में लिया। हालांकि शायद महेश पथिराना इस मैच में अवेलेबल ना हो क्योंकि वो फर्स्ट हाफ के लिए बाहर रहेगा चेन्नई सुपर किंग्स की। चेन्नई की बात करते हैं अगर हम तो ऋतुराज गायकवाड़ का जीटी के प्रति जो लास्ट पाँच मैच है उसमें तीन सौ और चार रन है, साठ की एवरेज है। गॉड फॉर्म में आप जरूर ट्राई करना, कैप्टन विषय आप अपनी ग्रेड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हो ऋतुराज गायकवाड़ को, क्योंकि चेन्नई गुजरात के प्रति इसका स्कोर बहुत अच्छा है। आप देख सकते हो चेन्नई के ग्राउंड में इसका परफॉर्मेंस तो पंद्रह साठ सत्रह चौबीस तीस सैंतीस पैंतीस, यानी चेन्नई के ग्राउंड में भी इसने बैटिंग से अच्छा योगदान दिया है। आप बॉलिंग की भी देख सकते हो, अगर मैं आपको हर चीज़ बताऊंगा क्लियरली तो ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। देखो आप ऋतुराज गायकवाड़ को कौन सा बॉलर कितना परेशान करता है, जैसे मोहित शर्मा ने छः बॉल डाली, ग्यारह रन बनाया और एक बार विकेट लिया ऋतुराज का। राशिद खान के खिलाफ दो बार आउट हुआ, नूर अहमद के खिलाफ एक बार हुआ, उमेश यादव के खिलाफ एक बार हुआ। आप ये आप जो प्लेयर बैटल्स है ना वो आप अपने हिसाब से देख सकते हो। रहाणे ने दो ही मैच खेला है, चौवालीस रन बनाए और चेन्नई में खेला है तो रहाणे ने चेन्नई के ग्यारह मैच में दो सौ रन बनाए और सोलह की एवरेज है, नहीं इतनी खास है नहीं, लेकिन बंदा अगर ओपन आता है अपनी टीम के लिए तो आप ज़रूर इसको ट्राई कर सकते हो और ग्रैंड लीग में आप इसको कैप्टन बना सकते हो।
मोइन अली को हाल खासिया परेशान किया है राशिद खान ने, जिसने सत्ताईस बॉल डाल के छत्तीस रन बना के तीन बार आउट किया। हालांकि मोइन अली नहीं खेलेगा शायद ये मैच, लेकिन अगर खेलता है तो जरूर ट्राई करना। रशीद और मोइन में अच्छी बैटिंग सॉरी वो बैटल रहती है। शिवम दुबे का चेन्नई में गुजरात के खिलाफ अच्छा स्टेट्स है नहीं, लेकिन चेन्नई में इसका अच्छा परफॉर्मेंस है। चेन्नई में दस मैच में एक सौ निन्यानवे रन बनाए हैं शिवम दुबे ने, और गुजरात के खिलाफ पाँच मैच में इकहत्तर रन बनाए सत्रह की एवरेज से। आप देख सकते हो रविंद्र जडेजा ने गुजरात के खिलाफ चार मैच में छः विकेट लिए और साठ रन बनाए, तो इस प्लेयर की भी इंपॉर्टेंस बढ़ गई है और चेन्नई में तो ये अच्छा करता ही है। आप ऐसे हर प्लेयर का आसानी से चेक कर सकते हो जो आपको ग्रैंड लीग बनाने में मदद करेगा। गुजरात के प्लेयर की आप देख सकते हो, गुजरात का प्लेयर में शाह की बात करते हैं, चेन्नई के खिलाफ अठारह मैच खेले हैं, तीन सौ पचास रन बनाए, उनतीस की एवरेज से। रिसेंट जो लास्ट बैटिंग रही थी वो थी फिफ्टी फोर, बारह, पच्चीस, सिक्सटी सेवन, ग्यारह और फोर्टी फोर। यानी शाह को आप जरूर ट्राई करना और ग्रैंड लीग की एक आध टीम में इसको कैप्टन भी बना सकते हो। शाह की अगर आप बात करें चेन्नई के ग्राउंड में, तो चेन्नई के ग्राउंड में अठारह मैच में एक सौ छप्पन रन बनाए, जिसमें पंद्रह की एवरेज है। देखो शाह का चेन्नई के खिलाफ तो रिकॉर्ड अच्छा है, लेकिन चेन्नई के, के ग्राउंड में देखो कितना यहाँ आते ही उसकी परफॉर्मेंस थोड़ी डाउन हो जाती है, जिसमें देखो बारह, एक, सात, पंद्रह, अठारह। तो अगर आप चाहो तो ग्रैंड लीग में चेन्नई के खिलाफ आप कप्तान बना सकते हो, ये अच्छा खासा प्लेयर है। लेकिन अगर आप इस मैदान में बात करते हो चेन्नई के मैदान में, तो इसकी एवरेज इतनी खास रही नहीं, तो ये आप स्टेट्स आपके काम आएंगे। आप यहाँ से देख सकते हो हर खिलाड़ी के बारे में, मैं यहाँ स्क्रॉल कर रहा हूँ, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। साई सुदर्शन का देखो कितनी अच्छी रिकॉर्ड है, उनसाठ का एवरेज है, एक सौ चौरासी की स्ट्राइक रेट है चेन्नई के खिलाफ। सिर्फ दो मैच में एक सौ अठारह रन, लास्ट जो मैच दो हज़ार तेईस में हुआ था उसमें छियानवे करके आ रहा है चेन्नई के खिलाफ ही, और उसके अगले वाले मैच में बाईस रन बनाए। दीपक चहर की भी बैटल रहती है सुदर्शन के खिलाफ, क्योंकि दोनों वो भी ओपन आता है सुदर्शन, और दीपक चहर भी स्टार्टिंग के ओवर में बॉलिंग करता है। यहाँ से आप ओमार जी अभी डेब्यू है इसका इस सीजन में। डेविड मिलर का आप देख सकते हो, डेविड मिलर का अच्छा है एवरेज, आप चाहो तो ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। चेन्नई के खिलाफ डेविड मिलर ने अठारह मैच में चार सौ अठारह रन बनाए, चौंतीस की एवरेज आपके लिए जी एल पिक रहेगी कैप्टनसी में। और चेन्नई में बात करें तो लास्ट पाँच मैच में तिरासी रन के बीस की एवरेज से, जिसमें एक हाफ सेंचुरी भी आई है। ऐसे आप हर प्लेयर का देख सकते हो आराम से, ताकि आपको ग्रैंड लीग बनाने में आसानी रहे। अब मैं आपको बताता हूँ कि ऋतुराज गायकवाड़ ने तीन फिफ्टी की है लास्ट चार मैच में गुजरात के खिलाफ, तो ये आपके लिए एक बेहतरीन पिक रहेगा कैप्टनसी और वीसी के लिए, आप चाहो तो जरूर ट्राई करना। महेश तीक्षणा की बात करें तो छः विकेट लिए हैं लास्ट तीन मैच में गुजरात के खिलाफ, इसको भी आप जरूर ट्राई करना, जो कि पहले मैच में विकेट लेस ले गया था। मोहित शर्मा ने दो विकेट पाँच विकेट लिए लास्ट दो मैच में, इसके बारे में हमने बात कर लिया। वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो हम डायरेक्ट चलते हैं अपने dream11 team के लिए। दोस्तों अभी के लिए जो मैंने बेस्ट टीम बनाई उसमें विकेट कीपर में रिद्धिमान साहा को लिया है, बैट्समैन में शुभम गिल, साहिल सुदर्शन और चेन्नई की तरफ से मैंने ऋतुराज गायकवाड़, डेरिल मिचेल को लिया है।
अगर टॉस फेवर होता है, अगर टॉस में पता लगेगा तो हम अंजी के राणे को भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं। उसके लिए फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। ऑलराउंडर मैंने अभी के लिए रविंद्र जडेजा, उमर जी को लिया है। बॉलर में दोस्तों मैंने रशीद खान, दीपक चहर, मुस्तफिजुर रहमान और महेश तीक्षणा को लिया है। फाइनल टीम के लिए आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कीजिए और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आने वाले डोमेस्टिक मैच की आपको जो भी नए नए मैच रहेंगे उनको हम वीडियो के थ्रू कवर करेंगे, तो आपका सपोर्ट वहाँ बहुत ज़रूरी रहेगा। तो आप जल्दी से जल्दी हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।